हेलो एवरीवन, एक्स्ट्रा Knowledge में आपका स्वागत है। तो आज हम आपके लिए GIC का जो कि 19 तारीख को एग्ज़ाम हुआ है समाजशास्त्र का, उसकी आंसर की लाए हैं। तो आप सभी लोग अपने पेपर से मैच कर लीजिए आंसर्स को और उसके आधार पे आप सभी अपने नंबर बताइए कमेंट बॉक्स में, जिससे हम ये डिसाइड कर सकें कि कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो आप सभी लोग अपने रियल मार्क्स डालिए और उस आधार पे अनुमान लगाया जा सकेगा कि इसकी कितनी कट ऑफ इसकी जा सकती है, क्योंकि पेपर जो मॉडरेट टू टफ था, ठीक है। तो आइए अब हम सॉल्व करा देते हैं पूरे पेपर्स को। तो पहला क्वेश्चन है जो कि सामान्य अध्ययन के पहले क्वेश्चंस देखेंगे। हड़प्पाई पुरा स्थल बनावली किस नदी पर स्थित है? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी, रंगोई नदी पर, ठीक है। तो जिन लोगों ने भी रंगोई लगाया उनका आंसर सही है, ठीक है। बनावली किस नदी पर स्थित है? रंगोई नदी पर स्थित है। और क्वेश्चन नंबर टू है, बाणभट्ट ने हर्षचरित में किस मौर्यकालीन शासक का उल्लेख किया था? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी, बृहदत्त। तो बृहदत्त जो थे ये मौर्यकालीन शासक थे, इनका उल्लेख बाणभट्ट में हर्षचरित में किया गया है। और देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बात की गई है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से दिल्ली के किस सुल्तान ने अमानवीय दंड देना बंद कर दिया था? तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ने फिरोज शाह तुगलक लगाया होगा, लेकिन यहाँ जो आंसर होगा सही ये होगा रजिया सुल्तान, ठीक है। तो देखिए मैंने जहाँ तक सर्च किया है उस आधार पे आपको बता रहे, एक दो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो जो हमारे आंसर की के हिसाब से कितने आपके मार्क्स बन रहे हैं उसे आप बताइएगा। बाकी जब ऑफिशियली आती है आंसर की तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता ही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, वह कौन सा प्रथम मुगल बादशाह था जो अंग्रेजों का पेंशन भोगी बना? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी रहेगा, शाह आलम, ठीक है। तो शाह आलम जो थे ये प्रथम मुगल बादशाह थे जो अंग्रेजों के पेंशन भोगी बने थे। अब आइए देखते हैं question number five. Question number five में बात की जा रही है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मिलित होने के लिए सुभाष चंद्र बोस को किसने प्रेरित किया? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी, चितरंजन दास और एम के गांधी, इन दोनों को प्रेरित किया था सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में सम्मिलित होने के लिए। तो ये ऑप्शन डी सही रहेगा इसका। और क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात की गई है कि अठारह सौ उनतीस में अंग्रेजों के विरुद्ध खासी जनजाति विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन ए सही रहेगा, तिरोत सिंह, ठीक है। तो तिरोत सिंह जिन्होंने लगाया उनका आंसर सही है। और क्वेश्चन नंबर सेवन बात किया जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पाई पुरास्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? तो उत्तर प्रदेश में कौन सा हड़प्पाई स्थल स्थित नहीं है? तो यहाँ पे आंसर होगा देशलपुर। ये कहाँ पर पड़ता है? ये गुजरात में पड़ता है, ठीक है, गुजरात में पड़ता है। तो देख लीजिएगा इस चीज़ को। और आइए अब क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन कौन से आंसर सही हैं।
कन्नौज पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी त्रिलोचन पाल। ठीक है, ये यहाँ पे आंसर सही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में बात की जा रही है, मध्यकाल में उत्तर प्रदेश के किस जनपद को शिक्षा का केंद्र होने के कारण सिराज हिंद कहा गया? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन सी जौनपुर सही रहेगा। और अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में क्या बात की जा रही है। तो निम्नलिखित गुप्तकालीन मंदिरों में कौन सा उत्तर प्रदेश में अवस्थित है? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन डी देवगढ़ का दशावतार मंदिर, जो कि उत्तर प्रदेश में अवस्थित है और ये किस काल का है? गुप्तकालीन मंदिर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, आरबीआई द्वारा कितने बैंकों पर जुलाई सन 2021 में नियमों के उल्लंघन के लिए जुर्माना लगाया गया था? तो जुर्माना कितने बैंकों पे लगाया गया? चौदह बैंकों पे लगाया गया है। ठीक है, और अगर आप लोगों को लगता है कोई क्वेश्चंस गलत है या आपके हिसाब से सही है तो आप उसे भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिलहाल हमने जहाँ तक सर्च किया है उस आधार पे आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर सही दे रही हूँ, और आप लोगों को फ़िलहाल कोई लगता है तो प्लीज़ आप लोग बताइएगा, मैं कोशिश करूँगी उसका आंसर सही करने का। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जीएसटी परिषद का अध्यक्ष कौन है? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी केंद्रीय वित्त मंत्री, जो कि जीएसटी काउंसिल की अध्यक्ष होती हैं। ठीक है, क्वेश्चन थर्टीन बात की जा रही है, असमानता वायरस वैश्विक रिपोर्ट 2021 प्रकाशित की गई किसके द्वारा? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन ए ऑक्सफैम के द्वारा ये रिपोर्ट असमानता वायरस वैश्विक रिपोर्ट जारी की गई है। और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बात की जा रही है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई थी। तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन सी 2016 में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई है। आइए अब बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत निर्माण योजना का संगठक नहीं है? तो यहाँ पे जो क्वेश्चन का आंसर रहेगा ऑप्शन सी ग्रामीण उद्योग। इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, लेकिन आप लोग एक बार देख लीजिएगा और आप लोग कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पे जो ग्रामीण पेयजल की भी बात की जा रही हो, ग्रामीण उद्योग भी, जहाँ तक ये आंसर जो है ऑप्शन सी सही रहेगा जिन्होंने भी लगाया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में बात की गई है, वर्ष 2021 से 2022 के संघीय बजट प्रस्ताव छह स्तंभों पर आधारित है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उसमें सम्मिलित नहीं है? तो ये बात की गई है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही रहेगा, गांवों की अर्थव्यवस्था और सुदृढ़ीकरण की बात नहीं की गई है। वहीं बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर, तो भारत में म्यूचुअल फंड को निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा विनियमित किया गया है? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी सेबी के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन में बात की जा रही है, बैंकों की उपभोक्ता सेवाओं का सुधार का सुझाव देने के लिए निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया गया है? तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन सी रहेगा, गोईपोरिया समिति ने बैंकों की उपभोक्ता सेवा का सुधार का सुझाव दिया था। वहीं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन अगर देखेंगे तो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा, seven point three three percent, जो कि भौगोलिक क्षेत्रफल है उत्तर प्रदेश का। ठीक है, यहाँ पे ये सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर मार्च 2020 को राज्य के जीडीपी और प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो यहाँ पे जिसने भी थोड़ा सा भी गैस किया होगा तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन बी जो कि सही रहेगा, नोएडा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का प्रमुख उद्योग नहीं है? तो यहाँ पे जो बात की जा रही है कौन सा प्रमुख उद्योग नहीं है, तो यहाँ पे ऑटोमोबाइल जो कि प्रमुख उद्योग नहीं है, ठीक है, यहाँ पे बात की जा रही है और सभी उद्योग है, ऑटोमोबाइल नहीं है। आइए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है? तो देख लीजिए ये पीडीएफ थोड़ी सी क्लियर नहीं है, तो थोड़ा सा आप लोग क्वेश्चंस देख करके और कोशिश कीजिएगा मिलाने की, ठीक है। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा ऑप्शन डी, जैता जो है ये उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है। वहीं बारहवीं वित्त आयोग की बात की जाएगी तो ऑप्शन बी सही रहेगा, सी रंगराजन। और अब देखें क्वेश्चन नंबर 24, तो इसमें जो आपका पूछा गया कौन सा सही नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए असम जो कि सही नहीं है, ठीक है। राज्यसभा की सीटों के मिलान में असम नहीं सही है, ये आंसर रहेगा। वहीं 25 क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का कौन सा अनुच्छेद राज्य को निर्देशित करता है कि वे उद्योग के प्रबंधन के कामकारों की सहभागिता को सुनिश्चित करेगा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा, 43 ए, ठीक है, यहाँ पे ये आंसर सही रहेगा। वहीं देखें क्वेश्चन नंबर 26, तो उत्तर प्रदेश में विधान परिषद वित्त विधेयक को कितने दिन में विलंबित कर सकती है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी 14 दिन तक के, ठीक है। और भारतीय संविधान में महाधिवक उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति की बात अनुच्छेद 165 में बात की गई है। और मौलिक कर्तव्यों को संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा किसके अनुसार जोड़ा गया है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा। आइए अब आगे देखते हैं क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स आप हमारे चैनल से ऐसे ही जुड़े रहिए। आप जिन भी स्टूडेंट का यूजीसी नेट का एग्ज़ाम लगा हुआ है, हम बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को तैयारी कराएंगे इसकी, तो आप लोग हमारे चैनल से बने रहिए और प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिए। एंड आप लोगों को जो भी टॉपिक चाहिए हो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, मैं उस पर भी कोशिश करूँगी वीडियो प्रोवाइड करने की। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे बात किया जा रहा है, तो इसका थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। वैसे तो ऑप्शन डी मेरे हिसाब से सही होना चाहिए, लेकिन इसका आप लोग आंसर एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो थोड़े से जो क्वेश्चन है उनको छोड़ करके और सारा आप मिलान कर सकते हैं। और उसके अलावा क्वेश्चन नंबर थर्टी की बात करें तो यहाँ पे खनिज और खदान क्षेत्रों से मिलान करना था, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही रहेगा, ठीक है। पहले का ये थ्री रहेगा और मैग्नीज का इटाबिरा रहेगा, उसके बाद तांबा का सडबरी रहेगा और बॉक्साइट का वाइपा रहेगा, ये मिलान रहेगा। तो जिसने भी ये लगाया है उनका ये आंसर सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन।
निम्नलिखित में से किस देश से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है? तो यहाँ पे ये बात की जा रही है किस देश से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है, तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी जाम्बिया। ठीक है, जाम्बिया से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। वहीं अगर बात की जाए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की, तो मयूर संरक्षण केंद्र किस जनपद में स्थित है? तो ये है यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन बी मथुरा में स्थित है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश की कौन सी अनुसूचित जनजाति वाराणसी जनपद में नहीं है? तो वाराणसी में सहारिया नहीं है। ये कहाँ है? ये सोनभद्र में है। ठीक है, और सभी जो जनजाति है अनुसूचित जनजाति ये सब वाराणसी में पाई जाती हैं। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकीय तंत्र की अवधारणा प्रथम बार किसने दी? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन सी ए जी टॉन्सले ने दी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में फसल लवण की बात की जा रही है, इसमें जो ऑप्शन रहेगा आ, कहीं कहीं पे लोबिया दिखा रहा है तो कहीं पे चुकंदर की बात की जा रही है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन है, इस क्वेश्चन को भी आप छोड़ सकते हैं या फिर आप इन दोनों में से अब ये आयोग देखिएगा इसको किसको सही मानता है इसका आंसर। वहीं क्वेश्चन नंबर अगर थर्टी सिक्स की बात करें तो इसमें बात की गई है कि खड़ी फसल की कटाई करने से पहले अगली फसल की बुआई करना क्या कहलाता है? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन डी रिले खेती कहलाता है। वहीं थर्टी सेवन क्वेश्चन अगर देखते हैं तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा कि मोटे अनाज वाली फसलें कहाँ उगाई जाती हैं, तो ये निचले क्षेत्र, यहाँ पे आंसर सही रहेगा। और सौर ऊर्जा का कारण यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा, संलयन प्रक्रिया। और वहीं अगर बात करें थर्टी नाइन क्वेश्चन की, तो थर्टी नाइन क्वेश्चन का जो होगा ऑप्शन सी ट्वेंटी सही रहेगा। और फोर्टी क्वेश्चन जो कि विषम युग का पहचान करना था, तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन ए मृत्यु रोग जो कि ये सही रहेगा। विषम युग का चुनाव करना था तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। तो ये आपके हो गए सामान्य अध्ययन के फोर्टी क्वेश्चन, और आप लोग मिला लीजिए और वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग है उसको कट करके आप आप अपने मार्क्स को देख सकते हैं। अब आइए बढ़ते हैं और अब देखते हैं समाजशास्त्र के क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, इसमें बात किया जा रहा है कि समाजशास्त्र के पूर्व इतिहास को लगभग सौ वर्षों में रखा जा सकता है, मोटे तौर पर सत्रह सौ पचास से अठारह सौ पचास तक। ये किसने बात की है? तो यहाँ पे answer option C T B Bottomore ने इसकी बात किया है। ठीक है, और इसको आप देख लीजिएगा कि सर्च भी कीजिएगा तो ये आपका आंसर आ जाएगा बहुत इजली इजली तरीके से। तो यहाँ पे answer option C T B Bottomore सही रहेगा। वहीं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू की बात किया जाए तो समाजशास्त्र को समाज प्रपेक्ष का अध्ययन करने वाला कहा जाता है, यह कथन किसका है? तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन ए सही रहेगा, योगेश अटल ने ये बात कही है कि समाजशास्त्र को समाज परिप्रेक्ष्य का अध्ययन करने वाला कहा जा सकता है। वहीं अगर क्वेश्चन फोर्टी थ्री की बात किया जाए तो समाज एक सामान्य पद है, वह व्यक्ति जिन्होंने ऐसा इंगित किया है वह कौन है? तो यहाँ पे भी आंसर योगेश अटल ही सही रहेगा। तो फोर्टी टू का भी योगेश अटल रहेगा और फोर्टी थ्री का भी आंसर योगेश अटल रहेगा। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर।
तो यहाँ पे जो परिस्थिति समुच्चय, भूमिका समुच्चय, भूमिका क्रमबद्धता, ये अवधारणा, ये तो बहुत इजी आंसर आंसर है इसका ऑप्शन सी आर के मर्टन ने इसे दिया है। वहीं फोर्टी फाइव की बात की जाएगी क्वेश्चन की, तो किसने सामाजिक संरचना को संस्थागत व्यवस्था तथा क्षेत्रों के संदर्भ में परिभाषित किया है? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी गर्थ एवं मिल्स ने इस इसके बारे में बात किया है। ठीक है, ये परिभाषित किसने किया है बात की गई है, तो गर्थ एवं मिल्स ने इसे परिभाषित किया है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, तो किसने जैविक असमानता को प्राकृतिक अथवा शारीरिक के रूप में संदर्भित किया है? तो यहाँ पे भी आपके दो आंसर मिल रहे हैं, एक आपका रूसो और एक अरस्तु, इन दोनों ने बात किया हुआ है जैविक असमानता को प्राकृतिक व शारीरिक रूप में। तो यहाँ पे जो सुटेबल आंसर बैठ रहा है वो ऑप्शन ए सही है, रूसो। ठीक है, बाकी आपका आयोग पे डिपेंड करेगा कि वो किसे आंसर मानते हैं। वहीं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की बात करें कि सहयोग का सर्वप्रथम व्यवस्थित व्याख्या करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा, यहाँ पे आपका आंसर रहेगा ऑप्शन बी, पी क्रेप्टोकिन। ये जो थे इन्होंने सहयोग के बारे में सर्वप्रथम व्याख्या की है। उसके बाद वीको ने भी की है, रेंट जेन हॉफर ने भी किया है, लेकिन यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन बी सही रहेगा। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे आपको जो कोई सूची से मिलान करना था, तो इसको तो बहुत इजी क्वेश्चन था ये। एम एन श्रीनिवास हो गया, रामपुरा का अध्ययन किया था, योगेंद्र सिंह ने चान चानूखेड़ा का अध्ययन किया था और एस सी दुबे ने समीरपेट गांव का अध्ययन किया था तथा मैकेमेट ने रामपुरा का। तो इस हिसाब से आपका जो आंसर रहेगा ऑप्शन ए सही रहेगा। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, एक प्रख्यात विद्वान जिसने समाजीकरण की प्रक्रिया में सांस्कृतिक आत्मसात्मीकरण एवं सांस्कृतिक परीक्षण को पर्याप्त महत्व दिया है, ये किसने बात किया है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी किम्बल यंग सही रहेगा। वहीं बात करें क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की कि प्रतिस्पर्धा को शांतिपूर्ण संघर्ष के रूप में किसने विवेचित किया है? तो देखिए यहाँ पे कोजर और Maxweber, इन दोनों में कंफ्यूजन रहेगा। बहुत सारे लोगों ने कोजर को सही लगाया होगा, बहुत सारे लोगों ने Maxweber को। तो अब ये आयोग पे डिपेंड करेगा कि वो किसे आंसर मानते हैं। तो वैसे तो इसका आंसर ऑप्शन सी सही रहेगा, Maxweber, लेकिन आयोग पे डिपेंड करेगा कि इसका भी आंसर वो किसे मानते हैं। ठीक है, और उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, शास्त्रीय समाजशास्त्री परंपरा में सबसे पह प्रथम व्यक्ति वे थे जिन्होंने सर्वप्रथम चौंकाने वाली परिकल्पना प्रस्तुत की है, सामाजिक सुदृढ़ता और श्रम विभाजन। अब जाहिर सी बात है, इसको श्रम विभाजन को देख के आपको आंसर आ गया होगा ऑप्शन बी इमाइल दुर्खीम। ठीक है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको आप नहीं गेस कर सकते, लेकिन कुछ ऐसे एक ही पॉइंट से आपके आंसर आ सकते थे।
तो क्वेश्चन नंबर 52 में बात की जा रही है कि वेबर द्वारा प्रस्तुत सत्ता के प्रकारों में से कौन सी नहीं है। तो उन्होंने परंपरात्मक सत्ता, वैधानिक, करिश्माई, इन सब की बात की थी, लेकिन तानाशाही की बात नहीं की थी। तो ये आपका आंसर सही होगा कि तानाशाही की उन्होंने बात नहीं की थी। वहीं अगर बात किया जाए 53 क्वेश्चन में बात की जा रही है कि सही सुमेलित कौन सा नहीं है, तो option C sociology of Indian sociology, ये पुस्तक राधा कमल मुखर्जी की नहीं है। बाकी डाइवर्सिटी डीपी मुखर्जी की है, इंडिया चेंजिंग मिला एस सी दुबे की और विलेज इंडिया मैक्यम मेरिट की है, ठीक है। वहीं क्वेश्चन नंबर 54 देखा जाए तो पूंजीवाद में अलगाव के अवयव कौन से हैं, तो पूंजीवाद के कारण जब अलगाव होता है तो उसमें यहाँ पे ऑप्शन डी चारों सही रहेगा, एक दो तीन चार, मतलब उत्पा-, उत्पादक गतिविधि, उत्पाद सहकर्मी से भी अलगाव होगा और मानवीय सामर्थ्य से भी अलगाव होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन डी वन टू थ्री फोर सारे सही हैं। वहीं क्वेश्चन नंबर अब 55 देखते हैं कि सामाजिक परिस्थितिकी के बारे में किसने अध्ययन किया है, तो यहाँ पे आंसर आर के मुखर्जी सही रहेगा। और क्वेश्चन नंबर 56 की बात करें तो 56 में आपको मिलान करने को दिया गया था, तो ये भी बहुत इजी था कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के बारे में किसने बात किया है, तो मार्क्स ने बात किया है। adharshparup के बारे में Maxweber हो गया, सामाजिक तथ्य के बारे में दुर्खिम हो गया और डार्विनवाद स्पेंसर हो गया। तो इस हिसाब से आपका आंसर ऑप्शन बी सही रहेगा। और क्वेश्चन नंबर 57 की बात करें कि 7 में कौन सा सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी प्रघटना विज्ञान, जो कि पीटर ब्लाउ, जबकि पीटर ब्लाउ ने विनिमय सिद्धांत के बारे में बताया, ना कि प्रघटना विज्ञान के बारे में, ठीक है। और फिर 58 में क्वेश्चन में बात की जा रही है कि विश्व के बारे में अपने सिद्धांत में उन्होंने बौद्धिक कारकों को प्रेरित किया, वास्तव में उन्होंने तर्क दिया कि बौद्धिक अव्यवस्था ही सामाजिक अव्यवस्था का कारण है। अब ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, देखिए बौद्धिक अव्यवस्था मतलब पॉजिटिविज्म के बारे में बात किया जा रहा है, इसके बारे में किसने बात किया था, अगस्त कॉम्टे ने। तो ये पंक्तियाँ किसके लिए कही जा रही हैं, तो अगस्त कॉम्टे के लिए कही जा रही हैं, ठीक है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59, वेबर के विचार के अनुसार ऐतिहासिक प्रगति तथा विकास को एक प्रक्रिया के द्वारा व्यक्त कर सकते हैं जिसे उन्होंने क्या कहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा, विवेकीकरण उन्होंने कहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 60, प्रतिकारी कानून, ये भी एक लाइन में इसका आंसर आ सकता था, ऑप्शन सी दुर्खिम सही रहेगा। वहीं क्वेश्चन नंबर 61 की बात की जाए कि वर्ग स्थिति के बारे में किसने बात किया है, तो यहाँ पे Maxweber, वर्ग स्थिति मतलब देखिए कार्ल मार्क्स ने तो उद्योगों के आधार पर, अर्थव्यवस्था के आधार पर वर्गों का स्थानांतरण किया है, मतलब ऊंच नीच बताया है। और अगर वर्ग परिस्थिति मतलब स्थिति के आधार पर वर्गों को किसने बताया है, तो Maxweber ने बताया है। तो यहाँ पे आंसर रहेगा Maxweber. सिक्सटी टू रहेगा, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने समय एवं स्थान को सामाजिक जीवन के नए सिरों से परिभाषित किया है, समय स्थान और दूरीकरण की अवधारणा का प्रयोग किया है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी एंथनी गिडन सही रहेगा।
वहीं अगर बात करें क्वेश्चन नंबर 63 की, तो इसमें बात की जा रही है कि ये पुस्तक आफ्टर मार्क्सिज्म पुस्तक किसने लिखी। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ने उल्रिक बेक लगाया होगा या फिर जे हबरमास लगाया होगा, लेकिन इस ये जो पुस्तक की बात की जा रही है ना कि ये कॉन्सेप्ट की बात की जा रही है, तो ये जो पुस्तक है ऑप्शन डी रोनाल्ड एरोनसन ने इस पुस्तक को लिखा है, ठीक है। और 64 क्वेश्चन जो कि कौरवी व्यवस्था, इसके बारे में कहीं भी नहीं आपने पढ़ा होगा। तो ये जो व्यवस्था ये पद का प्रयोग किया गया है, तो ये कार्ल मार्क्स ने इसका प्रयोग किया है। तो इसको आगे हम जब अब आपको यूजीसी नेट का मैं क्वेश्चन करवाऊंगी तो उसमें इसको अच्छी तरह से आपको समझा भी दूंगी। यहाँ आप अपना मैच कर लीजिए कि आपके कौन कौन से आंसर सही हो रहे हैं। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65। दुर्खिम के अनुसार निम्नलिखित में से एक विशिष्ट विशेषता सामान्य चेतना की नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी निर्धारण, जो कि विशिष्ट विशेषता सामान्य चेतना की नहीं है। वहीं क्वेश्चन नंबर 66, मानवीय शास्त्रीय संरचनावाद का पिता किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे answer option A C Levi Strauss सही रहेगा। और क्वेश्चन नंबर 67 की बात किया जाए तो निम्नलिखित में से किस प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी द्वारा भूमिका ग्रहण की अवधारणा, भूमिका ग्रहण को बहुत अच्छी तरह से आप लोग जानते होंगे, तो यहाँ पे आंसर रहेगा option B J H Mead, answer सही रहेगा। और 68 प्रकार्यात्मक विकल्पों के बारे में किसने बात किया है? तो यहाँ पे भी आंसर आर के मर्टन सही रहेगा। तो ये सब क्वेश्चंस इजी थे, लेकिन कुछ क्वेश्चंस बहुत टफ भी थे कि जिनके बारे में मिल पाने आंसर बहुत डिफ़िकल्ट हो रहा था, बहुत मुश्किल से आप पीडीएफ प्रोवाइड हो पाई है मुझे, इसका पेपर मिल पाया है। तो आज हम आप लोगों को इसीलिए इसके आंसर करवा दे रहे हैं। तो देखिए आर्थिक विनिमय और सामाजिक विनिमय में अंतर किसने किया है। देखिए अब यहाँ पे भी कंफ्यूजन है कि जे फ्रेजर को भी मान सकते हैं और पीटर ब्लाउ को भी मान सकते हैं। तो यहाँ पे दो आंसर में कंफ्यूजन है। वैसे हमारे हिसाब से ऑप्शन बी सही रहेगा, पीटर ब्लाउ सही रहेगा, लेकिन जेम्स फ्रेजर ने भी बात किया है। अब इसे आयोग किसे सही मानता है उस हिसाब से देखा जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 70, नृजातीय विज्ञान पद्धति का संस्थापक किसे माना जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी हेरोल्ड गारफिंकल ठीक रहेगा आंसर इसका। और अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 71, सामाजिक जीवन के मध्य स्तर पर संबंधों, प्रक्रियाओं और संरचना पर ध्यान केंद्रित करने वाले सामाजिक सिद्धांत को जाना जाता है। तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए मध्य स्तर पर बात किया जा रहा है। देखिए सूक्ष्म स्तरीय सिद्धांत, इसमें सूक्ष्म स्तर से बात की जाएगी। वृहद स्तरीय बहुत बड़े स्तर से, अति सूक्ष्म मतलब एकदम बहुत लेवल छोटे से यहाँ पे स्तरीय सिद्धांत की बात की जाएगी। और यहाँ मध्य स्तर की बात की जाएगी तो यहाँ पे उपरोक्त में से कोई नहीं आंसर होगा। वहीं 72 का देखिए कि गारफिंकल ने लोक विधि विज्ञान में जिन प्रमुख अवधारणाओं को प्रयुक्त किया वे हैं, तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा, यहाँ पे आपका आंसर चारों सही रहेंगे, ऑप्शन डी 1 2 3 4 चारों। दस्तावेजी विधि की भी बात किया है, निजवाचक क्रिया, निर्देशिका, और सामान्य वास्तविकता, इन चारों के बारे में बात किया है। वहीं क्वेश्चन नंबर 73 की बात की जाए कि क्या बात की जा रही है इसमें, तो इसमें बात किया गया है स्थिति की परिभाषा का सिद्धांत किसने दिया, तो यहाँ पे आंसर रहेगा option B, W I Thomas ने स्थिति की परिभाषा के बारे में, समाजीकरण के विषय में स्थिति की परिभाषा किसने दी है, डब्ल्यू आई थॉमस ने दिया है। वहीं 74 क्वेश्चन जो है प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की महत्वपूर्ण जड़ है, तो यहाँ पे जो रहेगा यहाँ ऑप्शन सी सही रहेगा कि उपयोगितावाद का दर्शन और व्यवहारवाद का मनोविज्ञान दोनों ही प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के बारे में मीड ने महत्वपूर्ण बात कही है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी रहे, सही रहेगा, एक तथा दो दोनों सही है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 75, एडमंड हुसर्ल ने प्रघटना विज्ञान सिद्धांत में अपने विचारों की विवेचना हेतु जिन अवधारणाओं का प्रयोग किया है वे है। तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा इसका आंसर मिल पाना थोड़ा मुश्किल है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिएगा कि इसका आंसर क्या है। फिलहाल इसका आंसर मिल नहीं पाया है। ठीक है, अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 76, लोक विधि विज्ञान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, केवल एक सही है। ठीक है, लोक विधि विज्ञान सामान्य बोध की पद्धति का प्रयोग नहीं करता है, यहाँ पे केवल ये सही रहेगा आंसर। वहीं क्वेश्चन नंबर 77 देखें कि मीड के अनुसार स्वयं का सार होता है, तो स्वयं का जो सार होगा वो भूमिका ग्रहण को कहा जाएगा। आइए अब देखते हैं question number 78, exchange and power in social life किसने लिखी है? तो ये पुस्तक है पीटर ब्लॉक की। वहीं समाजशास्त्रीय सिद्धांत उल्लंघन प्रयोग एक विधि के रूप में किसने बात किया है, जिसे ब्रीचिंग एक्सपेरिमेंट भी बोलेंगे, इसके बारे में किस किसमें बात की गई है? तो लोक विधि विज्ञान में बात की गई है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 80, प्रघटना शास्त्रीय हॉर्स का उद्देश्य विचार की प्राथमिकता को, मतलब विचार की प्राथमिकता को किसने प्रकट किया है? तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन बी सही रहेगा, एडमंड हुसर्ल ने विचार की प्राथमिकता दिया है प्रघटना शास्त्र में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 81, सामाजिक नियंत्रण की यांत्रिकी के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका उल्लेख टॉलकॉट पर्सन द्वारा नहीं किया गया है? तो टॉलकॉट पर्सन द्वारा ऑप्शन ए सेफ्टी वॉल्व यांत्रिकी का प्रयोग नहीं किया गया है, जबकि जबकि सकारात्मक यांत्रिकी, नकारात्मक यांत्रिकी और चिकित्सीय यांत्रिकी का प्रयोग टॉलकॉट पर्सन ने किया है, सुरक्षा वॉल्व का प्रयोग नहीं किया है। ठीक है, सेफ्टी वॉल्व जिसे बोलेंगे। वहीं 82 क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा, संज्ञानात्मक ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य से कौन संबंधित है? तो यहाँ पे लुइस ड्यूमा इसका आंसर सही रहेगा। और 83 में किसके कारण डब्ल्यू एफ अर्बन ने डेढ़ सौ सामाजिक परिवर्तनों को संकलित किया है? तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही रहे सही रहेगा, रेडियो। उसके अलावा 84 जो कि बात किया जा रहा है, विश्वास का टूटना ही आधुनिकता का एक बहुत बड़ा परिणाम है, वह व्यक्ति जिन्होंने ऐसा उग्र सामान्यीकरण किया वे कौन हैं? तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी एंथनी गिडेंस।
और क्वेश्चन नंबर 85 की अगर बात किया जाए, भारत में पश्चिमीकरण की प्रक्रिया के कारण जो बदलाव आए हैं उन्हें निम्न चार शीर्षकों में विवेचित किया जा सकता है। नंबर नंबर वन है विलोपनवादी परिवर्तन, और टू है योगशील परिवर्तन, थ्री है सहायक परिवर्तन या फोर है संश्लिष्ट परिवर्तन। तो इसके बारे में, पश्चिमीकरण के बारे में ये चार शीर्षक किसने बताए हैं? तो यहाँ पे आंसर, तो यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी एस एच अल्तास ने इसके बारे में बताया है। वहीं अगर क्वेश्चन नंबर 86 का देखें तो बात किया जा रहा है शहरीकरण जनसंख्या संकेंद्रण की एक प्रक्रिया है, यह दो तरह से आगे बढ़ती है, एकाग्रता बिंदु का गुणन और व्यक्तिगत एकाग्रता के आकार में वृद्धि। तो इसके बारे में किसने बात किया है? तो होप ने बात किया है इसके बारे में, ठीक है। 86 का आंसर शहरीकरण का आप लोगों को I think ज़्यादा अच्छे से क्लियर दिख नहीं रहा होगा क्योंकि इसकी PDF आज प्रोवाइड हुई है वो भी ऐसी, तो फिर फिलहाल आप लोग समझ करके आंसर अपना टिक कर लीजिए, ठीक है। और 87 क्वेश्चन का अगर हम देखें तो किसके अनुसार सामाजिक नियंत्रण की यांत्रिकी द्वितीयक रक्षाओं की भांति विचलन को रोकने के लिए क्रियान्वित होती है? तो ये है answer option A Talcott Parsons. और 88 क्वेश्चन का अगर आंसर देखें तो यह सत्य है कि आर्थिक विकास के वर्तमान स्तर की दृष्टि से एशिया अति शहरीकृत है, इसके बारे में, तो इसके बारे में ऑप्शन ए सही रहेगा, पी एम हौसर ने इसके बारे में बात किया है। वहीं क्वेश्चन नंबर 89 की बात किया जाए कि किस युग के आदर्श व मूल्यों में अगर पिछले युग के मुकाबले कुछ नयापन या परिवर्तन दिखाई पड़े तो किस प्रकार का परिवर्तन होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा, संरचनात्मक परिवर्तन। और क्वेश्चन नंबर अगर 90 की बात करें तो बाह्य जनित संपर्कों से प्रेरित परिवर्तन का शुद्ध परिणाम आधुनिकीकरण है, ये किसने बात किया है? देखिए आधुनिकीकरण में डैनियल बेल ने भी बात किया है और योगेंद्र सिंह ने भी बात किया है, लेकिन ये जो बात की जा रही है बाह्य जनित संपर्क में, तो यहाँ पे ऑप्शन डी योगेंद्र सिंह। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91, किसने कहा है कि एक संयुक्त परिवार हमेशा रहने के लिए एक रोमांचक समूह है? तो इसके बारे में बात किया है इरावती कर्वे ने। और क्वेश्चन नंबर 92, विवाह स्वयं में एक संस्था है, प्रथा नहीं, या कथन किसने दिया है? तो यहाँ पे option D R M MacIver और सी एच पेस ने ये बात कही है। वहीं क्वेश्चन नंबर 93, लोक नगरीय सातत्य अवधारणा, तो ऑप्शन बी रॉबर्ट रेडफील्ड ने बात किया है। और क्वेश्चन नंबर 94 में बात की जा रही है कि बुलंदशहर जिले में गुजरों में प्रचलित बहुपति विवाह का अध्ययन किसने किया है? तो यहाँ पे answer option D William Crook ने इसका अध्ययन किया है। और क्वेश्चन नंबर 95 में बात किया जाएगा कि किसने कहा है लौकिकरण को समाज के विवेकीकरण की एक माप के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन में थोड़ा सा डाउट है, एक Maxweber और एक एम एन श्रीनिवास। देखिए लौकिकरण के बारे में एम एन श्रीनिवास ने और Maxweber दोनों ने बात किया है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन ए ज़्यादा सुटेबल बैठ रहा है क्योंकि विवेकीकरण की भी बात की जा रही है, तो ऑप्शन ए सही रहेगा, या हो सकता है मे बी आयोग इसे ऑप्शन बी भी मान सकता है।
अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से कौन सा समाजशास्त्री जाति को पूर्णतः एक विशिष्ट भारतीय प्रघटना नहीं मानता है? तो यहाँ पे answer option C J H Hutton, जो कि जाति को पूर्णतः एक विशिष्ट भारतीय प्रघटना को नहीं मानते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 की अगर बात करें तो 97 जो कि हरित क्रांति के संदर्भ में पूछा गया था, तो यहाँ पे जो आंसर रहेगा ऑप्शन ए सही रहेगा, केवल एक, ठीक है, ऑप्शन ए सही रहेगा। वहीं क्वेश्चन नंबर 98 की बात किया जाएगा कि 98 में कौन सा आंसर, तो बंधुत्व को सामाजिक संबंधों का मूल स्रोत किसने माना है? तो यहाँ पे टी एन मदन ने माना हुआ है। और क्वेश्चन नंबर 99 की बात की जाएगी जिसमें आईआरडीपी के बारे में पूछा गया था, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही रहेगा, ए गलत है किंतु आर सही है, यहाँ पे ऑप्शन डी सही रहेगा। और 100 अगर क्वेश्चन देखें जिसमें बात की गई थी ऋग्वेद एवं अथर्ववेद में प्रयुक्त नातेदारी शब्दावली और नातेदारी नियामक व्यवहार का किसने बात किया है, तो यहाँ पे इरावती कर्वे आंसर सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 101 में बात किया गया था कि नारी मुक्ति के लिए निम्नलिखित चरण किसने बताए हैं। पहला था ग्रस्त महिलाओं की भूमिका की समाप्ति और दूसरा था परिवार की समाप्ति, तो ये बात किया है ऑप्शन बी ओखले ने। और क्वेश्चन नंबर 102 में जो कि बात किया जा रहा है गरीबी के मुख्य कारण क्या होते हैं, तो यहाँ पे जो आंसर 2 3 4 सही रहेगा, ठीक है, स्वयं व्यक्ति ना होकर के 2 3 4 जिसने ऑप्शन सी लगाया उनका आंसर सही है। वहीं 103 में बात किया जाए कि अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए शिक्षा एवं आर्थिक हितों की रक्षा करने के लिए भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद की बात की गई है, तो अनुच्छेद 46 की बात की गई है। और क्वेश्चन नंबर 104 कस्तूरबा गांधी विद्यालय की योजना, तो ऑप्शन सी सही रहेगा 2004 में। और कहीं कहीं 2005 दिखा रहा है लेकिन प्रारंभ की गई थी बात कर रहा है तो 2004 इसका सही आंसर रहेगा। उसके अलावा 105 में यूएनडीपी ने किस वर्ष में मानव गरीबी सूचकांक और बहुआयामी गरीबी सूचकांक में, इसमें दो चीज़ पूछा जा रहा है कि मानव गरीबी सूचकांक को कब विकसित किया और फिर बहुआयामी गरीबी सूचकांक को, तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन बी सही रहेगा उन्नीस सौ सत्तानवे और 2010 में। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 106 देखें तो भारत में समान पारिश्रमिक अधिनियम किस वर्ष पारित किया, तो ऑप्शन ए सही रहेगा 1976 में। क्वेश्चन नंबर 107 में बात किया जाए तो इसमें बात किया जा रहा है कि कार्यस्थल पर महिला उत्पीड़न रोकथाम निषेध एवं निवारण अधिनियम, तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही रहेगा 2013। और 108 में जो कि किस वर्ष अनुसूचित जाति परिभाषित शब्द को प्रस्तावित किया गया, तो देखिए यहाँ पे जो 1932 और 1931 में थोड़ा सा है, लेकिन जो आंसर रहेगा प्रस्तावित किया गया की बात की जा रही है तो ऑप्शन डी 1931 सही रहेगा।
उसके अलावा 109 क्वेश्चन में बात किया जा रहा है कि किसने एक परिकल्पना को किसी ऐसी चीज़ के बारे में एक अस्थायी कथन जिसकी वैधता अज्ञात है, ये परिभाषा किसने दी है? तो ऑप्शन ए सही रहेगा, ए जे ब्लैक और डी जे चैंपियन ने ये परिभाषा दी है। वहीं क्वेश्चन नंबर 110 में बात की जा रही है कि सामाजिक सर्वेक्षण के लिए तथ्य संकलन की कौन सी पद्धति प्रयोग की जाती है सामाजिक सर्वे के लिए? तो ऑप्शन ए प्रश्नावली और संरचित साक्षात्कार, ये सामाजिक सर्वेक्षण के लिए तथ्यों को संकलन के लिए बहुत महत्वपूर्ण पद्धति होती है। वहीं क्वेश्चन नंबर 111 की बात की जाए तो प्रमाप विचलन इस प्रकार विचलनों के वर्गों के माध्य का वर्गमूल है, ये परिभाषा किसने दिया? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा कि ए एल बाउले ने इस परिभाषा को दिया था। क्वेश्चन नंबर 112, निम्नलिखित में से एक वैज्ञानिक शोध की विशेषता नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन रहेगा सी, ये विशेषता नहीं है, जबकि सत्यापनशीलता, निश्चयात्मकता और वैश्विकता ये सब वैज्ञानिक शोध की विशेषता हैं। और क्वेश्चन नंबर 113 में केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, तो ऑप्शन बी काई वर्ग नहीं है, जबकि माध्य, माध्यमिका और बहुलकीय केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 114, जो क्वेश्चन नंबर 114 निम्नलिखित में से कौन शोध प्रारूप से संबंधित नहीं है? यहाँ पे आंसर रहेगा ऑप्शन बी जे बी सोमन्स, ये शोध प्रारूप से संबंधित नहीं है, नारी उत्थान के लिए इन्होंने कई कार्य किए हैं। क्वेश्चन नंबर 115, किसने कहा है कि साक्षात्कार समान भागीदारों के बीच वार्तालाप नहीं है? तो यहाँ पे ये परिभाषा किसने दी है? ऑप्शन बी स्टेनर कोवाले ने इस बात को कहा है। वहीं क्वेश्चन नंबर 116 जो कि बात किया जा रहा है कि माध्यिका का सही सूत्र क्या है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। और क्वेश्चन नंबर 117 की बात की जाए कि इसमें बात की जा रही है कौन सी शोध प्ररचना शास्त्रीय प्ररचना के रूप में जानी जाती है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही रहेगा, प्रायोगिक शोध प्ररचना जो कि शास्त्रीय प्ररचना के रूप में जानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 118 बात किया जा रहा है कि बहुलक का सूत्र, तो देखिए यहाँ पे माध्यिका दी गई है और बहुलक जो होता है 3 माध्यिका माइनस टू माध्य होता है, माध्य नहीं दिया है लेकिन समांतर माध्य दिया है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही रहेगा। उसके बाद 119 में बात किया जा रहा है 20 स्टेटमेंट टेस्ट जिसे टीएसटी बोलते हैं, ये किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो ये शिकागो स्कूल के द्वारा विकसित किया गया था। और क्वेश्चन नंबर 120 जो कि लास्ट क्वेश्चन है कि सहभागी अवलोकन पद किसके साथ जुड़ा है, तो यहाँ पे जो आंसर आएगा ऑप्शन डी ई लिंडमैन के द्वारा जुड़ा हुआ है। तो आप सभी लोग अपने आंसर को मिला लीजिए और किसका कितने आंसर्स बन रहे हैं, कितने सही हो रहे हैं, निगेटिव मार्किंग को हटा करके आप सभी लोग कमेंट कीजिए, उस आधार पे कट ऑफ भी निर्धारित की जाएगी कि कितना कट ऑफ जा सकती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपने रियल मार्क्स को डालिए और उस आधार पे आ, ये अनुमान लगाया जाएगा कि कितनी कट ऑफ जा सकती है। And thank you for watching my channel.